Hello everyone, welcome to Cyberverse Academy YouTube channel. And अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड नोटिफिकेशन को ऑन में रख लीजिए। सो, हमारे चैनल में आने वाले एवरी वीडियो को आप मिस किए बिना देख पाओगे। सो, बहुत सारे लोग कमेंट्स एंड Instagram में मैसेजेस कर रहे हैं कि ethical hacking कैसे सीखना है एंड आप सिखाओगे क्या। सो, हम अभी अपने hindi लैंग्वेज में ethical hacking beginners to advance level में सिखा रहे हैं एंड विथ सर्टिफिकेशन के साथ। सो, कैसे सीखना है एंड क्या कंटेंट सिखाएंगे उसके बारे में क्लियरली जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिए। आपको जस्ट कंप्यूटर यूज करने का नॉलेज होगा तो बस है, बिना किसी प्रोग्रामिंग नॉलेज के भी ethical hacking सीख सकते हो। पहले कोर्स में क्या कंटेंट सिखाएंगे, उससे आपको कैसे सीखना है एंड सर्टिफिकेट कैसे देंगे, इनके बारे में पूरा डिटेल में समझते हैं। सो, पहले कोर्स में होने वाले कंटेंट के बारे में समझते हैं। इस कोर्स में पूरा 16 सेक्शंस होंगे। उन सेक्शंस में क्या कंटेंट रहेगा उसके बारे में भी डिटेल में बताऊंगी। फर्स्ट सेक्शन इंट्रोडक्शन। इस सेक्शन में cyber security, information security, hacking, ethical hacking, hackers types, hacking phases, threats, ऐसे हैकिंग के बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन रहेगा एंड कौन से सर्टिफिकेशंस करेंगे तो बेटर होगा उसके बारे में भी डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। Next second section, networking of ethical hacking. इस सेक्शन में network, networking, internet, computer networking, ports and protocols, IP, IPv4 and IPv6 ऐसे नेटवर्किंग के बारे में डिटेल में बताएंगे। सो आपको नेटवर्किंग के बारे में क्लियरली समझ में आएगा। Next third section, setting up the environment. इस सेक्शन में लिनक्स के बारे में एंड हैकिंग के लिए यूज करने वाले operating systems installation, setup and उन्हें कैसे कमांड्स के साथ ऑपरेट करना है वो भी रहेगा। सो, ये सेक्शन से प्रैक्टिकल्स होंगे एंड बिगिनर्स को भी समझने जैसा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ एडवांस्ड लेवल में प्रैक्टिकल्स होंगे। Next fourth section, footprinting and reconnaissance. इस सेक्शन में हैकर एक टारगेट को चूज करके उस टारगेट को हैक करना चाहेगा तो उस टारगेट को बिना पता लगे उसके इंफॉर्मेशन को कैसे गैदर करना है उसके बारे में प्रैक्टिकल्स के साथ रहेगा। इसमें कुछ टूल्स के बारे में भी बताए हैं एंड प्रैक्टिकल में करके भी दिखाए हैं। एक हैकर एक टारगेट को हैक करना चाहता है तो तब उस टारगेट के रिलेटेड इंफॉर्मेशन को गैदर करना होगा। ये हैकिंग में फर्स्ट स्टेप है। सो, हमें हैक करने वाले टारगेट का इंफॉर्मेशन पता होगा तो तभी हम इजीली हैक कर पाएंगे। सो, इस सेक्शन में वो इंफॉर्मेशन को कैसे गैदर करना है उसके बारे में प्रैक्टिकल के साथ रहेगा। Next fifth section, network scanning. इस सेक्शन में किसी भी नेटवर्क को स्कैन करके उस नेटवर्क के बारे में इंफॉर्मेशन जान सकते हैं। वो कैसे करना है प्रैक्टिकल में रहेगा। सर्वर्स को स्कैन करके वो सर्वर्स इंफॉर्मेशन को कैसे निकालना है उसके बारे में रहेगा। एक नेटवर्क को कैसे स्कैन करते हैं, कितने वेज में स्कैन करते हैं एंड कौन से टूल्स को यूज करके स्कैन करते हैं एंड एडवांस्ड टेक्निक्स भी इसमें होंगे। Next sixth section, exploitation. इस सेक्शन में एक सर्वर को कैसे हैक करना है, कितने वेज में हैक कर सकते हैं एंड कैसे टूल्स एंड टेक्निक्स को यूज करके हैक कर सकते हैं, इसके बारे में प्रैक्टिकल में रहेगा। एंड कुछ एडवांस्ड में कैसे एक्सप्लॉइट करना है उसके बारे में भी रहेगा। Next seventh section, password attacks. इस सेक्शन में हैकर्स किसी भी फाइल्स को पासवर्ड रहेगा तो उस पासवर्ड को कैसे क्रैक करते हैं, क्रैक करके उस फाइल्स पर कौन से अटैक्स करके पासवर्ड रहेगा तो भी कैसे ओपन करते हैं, इसके बारे में इसमें टूल्स को यूज करके प्रैक्टिकल के साथ रहेगा। किसी भी एक पीडीएफ फाइल को पासवर्ड रहेगा तो उस पासवर्ड को हैकर कैसे क्रैक करके ओपन करता है, इसके बारे में इसमें प्रैक्टिकल में रहेगा। Next eighth section, denial of service, इसे ही डॉस कहते हैं। इस सेक्शन में हैकर्स किसी भी नेटवर्क को डाउन करना चाहेंगे तो उसके लिए कौन से टूल्स को यूज करके उस नेटवर्क को डाउन करते हैं, इसके बारे में प्रैक्टिकल में रहेगा। मतलब हैकर्स किसी भी वेबसाइट को अगर ओपन नहीं होने देना चाहते हैं तो तब वो वेबसाइट वर्क नहीं होने के लिए क्या करते हैं एंड कैसे करते हैं इसमें बताएंगे। एंड कुछ एडवांस्ड टूल्स को भी यूज किए हैं। Next ninth section, Android hacking. यह एंड्रॉयड हैकिंग में बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड होते हैं, सो इसलिए हम कुछ एडवांस्ड रैट्स को यूज करके एक एंड्रॉयड मोबाइल को कैसे हैक करना है प्रैक्टिकल में करके दिखाए हैं। इसमें एडवांस्ड प्रैक्टिकल्स तो होंगे एंड रैट्स भी प्रोवाइड करेंगे। एक मोबाइल में पेलोड को इंस्टॉल करके उस मोबाइल में जो डेटा होगा उसे कैसे देखना है एंड उस मोबाइल को कैसे कंट्रोल करना है इस सेक्शन में बताएंगे। Next tenth section, system hacking. ये सिस्टम हैकिंग में भी बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड होते हैं, तो इसमें भी एक सिस्टम में छोटे से फाइल को रन करके उस सिस्टम को कैसे हैक करना है एंड उस सिस्टम में जो डेटा होगा उसे हमारे सिस्टम में कैसे देखना है एंड कैसे डाउनलोड करना है एंड उस सिस्टम को कैसे कंट्रोल करना है उसके बारे में भी इस सेक्शन में रहेगा। Next eleventh section, steganography. इस सेक्शन में हैकर्स किसी भी इंफॉर्मेशन को बिना किसी को दिखे ऐसे एनक्रिप्ट करके कैसे शेयर करते हैं, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज भी किसी भी सीक्रेट को इंटरनेट में बिना लीक हुए कैसे शेयर करते हैं एंड किसी भी पर्सनल डेटा को सिक्योरली कैसे सेव करना है, ऐसे सब ये स्टेगानोग्राफी टेक्निक्स को यूज करके कैसे करना है प्रैक्टिकल में रहेगा। इसमें एडवांस्ड टूल्स भी रहेंगे। अब समझिए कि कोई भी एक फाइल है जिसमें सीक्रेट डेटा है, सो उस फाइल को डायरेक्टली किसी को भी शेयर करेंगे तो इंटरनेट पर लीक भी हो सकता है और सिस्टम हैक हुआ तो उसमें जो पर्सनल डेटा होगा वो लीक होगा, ऐसे सब भी हो सकते हैं। सो ये स्टेगानोग्राफी टेक्निक्स पता होंगे तो ऐसे सब नहीं होने के लिए कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं उसके बारे में रहेगा। Next twelfth section, social engineering. ये सेक्शन में भी बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड होते हैं। इस सेक्शन में सोशल मीडिया अकाउंट्स को कैसे हैक करना है उसके बारे में प्रैक्टिकल में रहेगा। मतलब एक लिंक सेंड करके उस लिंक को टारगेट क्लिक करके यूज करेगा तो उस टारगेट के related social media account details एक हैकर के पास कैसे आएगा इसके बारे में प्रैक्टिकल में रहेगा। एंड एक लिंक शेयर करके उस लिंक पर टारगेट क्लिक करेगा तो उस टारगेट के लोकेशन को भी कैसे ट्रैक कर सकते हैं इसके बारे में भी इसमें रहेगा। सो, आपका इंटरेस्ट होने वाला कंटेंट ही रहेगा इसमें।
Next thirteenth section wifi hacking. इस सेक्शन में बहुत ही एडवांस्ड टूल्स एंड मेथड्स होंगे एंड इस सेक्शन में एक वीडियो करने के लिए हमने 15 के तक स्पेंड किए हैं। सो, उस लेवल में हम आपके लिए एडवांस्ड वाईफाई हैकिंग लेकर आए हैं। वो कैसे उसके बारे में अभी एक्सप्लेन करती हूँ। अब समझिए कि हम एक वाईफाई नेटवर्क को हैक करना चाहते हैं। सो, उस वाईफाई नेटवर्क को एंड उस वाईफाई से जो भी कनेक्ट होते हैं वो लोग कनेक्ट नहीं होने के लिए उनके वाईफाई को जैमिंग करते हैं। नेक्स्ट उनके नेम से दिखने जैसा एक फेक वाईफाई नेटवर्क को हम क्रिएट करते हैं। नेक्स्ट हमने क्रिएट किया हुआ वाईफाई नेटवर्क को कनेक्ट होने के लिए ट्राई करते हुए वो लोग उनके ओन वाईफाई नेटवर्क के पासवर्ड को एंटर करेंगे, तब उनका पासवर्ड हमारे पास आएगा। So pure and successful advanced wifi hacking तो होगा इसमें। Next fourteenth section sniffing and spoofing. इस सेक्शन में एक हैकर उनके आइडेंटिटी के बारे में पता नहीं लगने के लिए कैसे प्रोटेक्ट करता है एंड किसी और के डिटेल्स को यूज करके उनके जैसे इंटरनेट पर कैसे रहता है, इसके बारे में प्रैक्टिकल में होगा। नेक्स्ट स्निफिंग मतलब एक हैकर जब किसी और के नेटवर्क से कनेक्ट होता है तब वो लोग क्या ब्राउज कर रहे हैं एंड उनके मोबाइल और सिस्टम में क्या यूज कर रहे हैं एंड उनके डेटा को स्निफिंग कैसे करना है उसके बारे में प्रैक्टिकल में होगा। नेक्स्ट फिफ्टींथ सेक्शन क्रिप्टोग्राफी। इस सेक्शन में किसी भी डेटा को कैसे एनक्रिप्ट करना है, अगर कोई और भी देखेंगे तो उनको समझ में नहीं आने जैसा हमारे डेटा को कैसे प्रोटेक्ट करना है एंड एनक्रिप्ट हुए डेटा को कैसे डिक्रिप्ट करना है इसके बारे में प्रैक्टिकल में होगा। Next sixteenth section and last section proximity and anonymity. इस सेक्शन में एक हैकर प्रॉक्सीज एंड वीपीएन्स को यूज करके जब हैकिंग करता है तब उनका इंफॉर्मेशन पता नहीं लगने के लिए कैसे प्रोटेक्ट करता है एंड हमें भी कैसे केयरफुल रहना है उसके बारे में इसमें होगा। सो, ऐसे 16 सेक्शंस में बहुत ही एडवांस्ड लेवल प्रैक्टिकल्स के साथ विद सर्टिफिकेशन के साथ ethical hacking कोर्स तो रहेगा। सो, ये कोर्स कैसे सीखना है एंड कहाँ सीखना है एंड सर्टिफिकेट का वैल्यू होगा या नहीं होगा उसके बारे में अभी डिटेल में समझते हैं। हमारा company ISO 9001 and ISO 27001 certified company है। ISO 9001 मतलब क्वालिटी मैनेजमेंट है एंड ISO 27001 मतलब इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी मैनेजमेंट है। सो, ये टू ISO सर्टिफाइड कंपनी है हमारा कंपनी। सो, हम आपको ISO स्टैंडर्ड्स के साथ सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेंगे। यह स्क्रीन पर दिख रहा है ना, ऐसे होगा। एंड आपको देने वाले सर्टिफिकेट एंड इस सर्टिफिकेशन को आप रिज्यूम में भी ऐड कर सकते हो एंड इस सर्टिफिकेट को आप हमारे वेबसाइट में वेरीफाई करके भी देख सकते हो एंड डाउनलोड भी कर सकते हो। एंड हमारा company I H Cyberverse private limited है। ये कंपनी रजिस्टर्ड कंपनी है। आप government website M C A dot G O V dot in में भी चेक कर सकते हो। हमारे कंपनी का नेम सर्च करोगे तो आपको फुल इन्फॉर्मेशन भी आएगा। नेक्स्ट कोर्स के बारे में समझते हैं।
इस कोर्स में 95 प्लस वीडियोस होंगे एंड वो वीडियोस हमारे Cyberverse Academy ऐप में 24/7 अवेलेबल होंगे। ये ऐप को आप Play Store से डाउनलोड कर सकते हो एंड लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट बॉक्स में भी पिन करके रखती हूँ। उसमें आप आपका नंबर दे के रजिस्टर हो जाओगे तो आपको उसमें कोर्सेज दिखेंगे। एंड ये कोर्स का सिक्स मंथ्स वैलिडिटी होगा, बट आप सिर्फ थ्री मंथ्स में ही ये पूरा कोर्स सीख सकते हो। नेक्स्ट, हम अभी तक ये कोर्स को 150 प्लस स्टूडेंट्स को सिखाए हैं। हमारा तेलुगु लैंग्वेज में भी एकेडमी है एंड हम 460 प्लस स्टूडेंट्स को ट्रेन किए हैं 2021 एंड 2022 ईयर्स में। सो आप भी ये कोर्स को एनरोल होके एथिकल हैकर बन जाइए। नेक्स्ट, ये कोर्स सीखने के लिए प्रोग्रामिंग नॉलेज होने का ज़रूरत नहीं है एंड कोई एज लिमिट भी नहीं है। एंड ये कोर्स प्राइस देखोगे तो जस्ट 2499 रुपीस ही है, मतलब सिर्फ एक ड्रेस के जितना वैल्यू ही है। जस्ट ये प्राइस से ही आप बहुत सारे टूल्स के साथ हैकिंग सीख सकते हो एंड प्योर प्रैक्टिकल नॉलेज तो आएगा, ये तो श्योर है। क्लियरली फोकस करोगे तो आप एक एथिकल हैकर भी बन सकते हो। And two four nine nine rupees मतलब समझिए कि आपका जस्ट ट्यूशन फी पे करने जितना ही है। एंड ये भी हम सिर्फ certification and company and server charges को होने जितना प्राइस से ही प्रोवाइड कर रहे हैं। बिकॉज इंडिया को बहुत सारे हैकर्स का ज़रूरत है, सो हम भी एडवांस्ड होने चाहिए, इसलिए हम ये कोर्स को प्रोवाइड कर रहे हैं। एंड बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट भी किए हैं अपने हिंदी में कोर्स करने के लिए, उस रिक्वेस्ट से ये कोर्स को अफोर्डेबल प्राइस में प्रोवाइड कर रहे हैं। एंड हमारा ऐप Play Store में एंड App Store में भी अवेलेबल है। Play Store में Cyberverse Academy सर्च करोगे तो हमारा ऐप ऐसे आएगा, डाउनलोड करके रजिस्टर हो जाइए। एंड जब रजिस्टर करोगे तब आपके ओरिजिनल नेम से यूज़ कीजिए, हम उसी नेम से सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेंगे आपको। नेक्स्ट, हमारा एप्लीकेशन iOS में भी रहेगा, एप्पल मोबाइल में भी यूज़ कर सकते हैं। App Store में माई इंस्टीट्यूट सर्च करोगे तो हमारा ऐप ऐसे आएगा। एंड जब रजिस्टर होगे तो DEYK के ऑर्गेनाइजेशन कोड दीजिए, ऑर्गेनाइजेशन कोड देके रजिस्टर हो जाइए। फाइनली आपको मेनली आने वाला डाउट तो यही होगा कि जब हम ये कोर्स सीखेंगे तब हमें doubts and errors and problems आएंगे तो फिर कैसे, एंड हमें कौन हेल्प करेगा, यही सोचोगे। बट हम कभी भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन ही लेकर आते हैं। आपको कुछ भी डाउट्स आएगा तो ऐप में चैट सेक्शन होगा, वहां पर आपको जो भी डाउट्स आएंगे वो आप पूछ सकते हो। एंड आप कोर्स एनरोल के लिए ऐप में ही यूपीआई कार्ड्स, नेट बैंकिंग ऐसे पेमेंट्स करके ज्वाइन हो सकते हो। ज्वाइन होते ही आप ऑटोमेटिकली ऐप में चैट पे एक ग्रुप पे ज्वाइन हो जाओगे, उसमें आपके जैसे सब लोग सीखने वाले ही होंगे, सो आप वहाँ पर डिस्कस कर सकते हो। एंड मैं भी वहाँ पर अवेलेबल ही रहूँगी, जो भी डाउट्स होंगे सॉल्व करते रहूँगी। नेक्स्ट, ये कोर्स का प्रैक्टिकल करने के लिए आपके पास minimum i five processor and eight G B RAM का लैपटॉप तो होना चाहिए, तभी आप स्मूथली प्रैक्टिकल्स एंड हैकिंग के रिलेटेड ऑपरेटिंग सिस्टम्स यूज कर पाओगे। सो ऑल द बेस्ट. आप हैकर बनना चाहते हो तो ये बेस्ट कोर्स में ज्वाइन होके एक बेस्ट एथिकल हैकर बन जाइए। Thank you.